हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ एक्सरसाइज 14.1, 14.2, 14.3 के लिए। चैप्टर 14 है जिसका नाम है प्रैक्टिकल ज्योमेट्री। चैप्टर के नाम से पता चल रहा है कि इसमें हम प्रैक्टिकल करेंगे ज्योमेट्री का, यानी कि जो चीज़ें ज्योमेट्री में होती हैं वो कैसे बनती हैं उन सबको देखेंगे। तो यहाँ पे पहला टॉपिक होता है हमारा सर्कल। सर्कल क्या होता है कि एक हमारा इस तरह का फिगर होता है जिसमें एक सेंटर होता है और रेडियस होता है, और इस रेडियस की हेल्प से हम जो है वो इस सर्कल को बनाते हैं। तो इसको हम बनाएंगे रूलर की हेल्प से और कंपास की हेल्प से। इसमें हम क्या करेंगे कि कंपास में रूलर की हेल्प से हम इसकी रेडियस भर लेंगे। हम मान लेते हैं कि यहाँ पे इसकी रेडियस 3 लेना है, तो हम इसका इस पॉइंटर को इसके इस रूलर के 3 पे रखेंगे इस तरह से, और इसको खोलेंगे यहाँ 0 तक, ठीक है। उसके बाद में इस पॉइंटर को हम यहाँ कहीं पे रखेंगे और इस तरह से बना देंगे। ये हमारा एक सर्कल बन गया। और इसमें जो जहाँ पे हमने इस पॉइंटर को रखा था इसको बोलते हैं सेंटर। ये हो गया सेंटर, इसको हमने O मान लिया। और इस पॉइंटर से अगर हम इस सर्कल के ऊपर इस तरह से लाइन बनाएं तो ये हमारी जो लाइन होती है ये होती है रेडियस। और रेडियस हमने कितनी ली थी, 3 सेंटीमीटर। तो इस तरह से हम बनाते हैं सर्कल। अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा लाइन सेगमेंट। लाइन सेगमेंट क्या होता है? एक लाइन का सेगमेंट, यानी एक लाइन क्या होती है जो इनफाइनाइट होती है, जो चलती चली जाती है। जैसे कि हम यहाँ पे अगर देखें तो ये हम मान लेते हैं कि ये एक लाइन है इस तरह से, और यहाँ पे एरो का मतलब है ये इस तरह से चलती जा रही है। इस लाइन का छोटा सा सेगमेंट अगर हम उठा लें तो उसी को बोलते हैं लाइन सेगमेंट। जैसे यहाँ पे हमने इसको मान लिया ए, इसको मान लिया बी, तो यहाँ पे ये होगा हमारा लाइन सेगमेंट। अब इस लाइन सेगमेंट को बनाते कैसे हैं? सबसे पहले तो हम लोग डायरेक्ट इसका स्केल से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर हमसे कह रहा है कि हमें, जैसे यहाँ पे मान लेते हैं AB जो है वो 5 सेंटीमीटर दे रखा है, कह रहा है कि 5 सेंटीमीटर का लाइन सेगमेंट बनाना है। तो पहले तो हम एक लाइन बनाएंगे इस तरह से, ये हमने लाइन बनाई। और उसके बाद में हम क्या करेंगे, एक पॉइंट यहाँ कहीं पे इस तरह से ले लेंगे और इस पॉइंट के ऊपर हम रूलर को रख के 0 से काउंट करेंगे और कहाँ तक जाएंगे, 5 सेंटीमीटर तक, यहाँ तक। और यहाँ पे पॉइंट लगाएंगे तो ये हमारी लाइन सेगमेंट आ गई। लेकिन हमसे कहता है कि रूलर और कंपास दोनों की हेल्प से हमें बनाना है, तो हम क्या करते हैं, फिर कैंपस को लेते हैं कंपास को लेके इसके अंदर हम जो है 5 सेंटीमीटर फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे किस तरह से फिल करेंगे, इसके इस पॉइंटर को यहाँ पे 5 पे रखेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा 5 और इसको 0 तक इस तरह से खोल देंगे, ठीक है। और इस पॉइंट को इस पॉइंटर पे रखेंगे और फिर इस तरह से ये कट लगाएंगे। तो यहाँ पे जिस पॉइंट पे ये कट कर रहा है ना, वही पॉइंट हमारा B हो जाएगा। तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट जो है ये B हो जाएगा, ये A हो जाएगा और ये जो डिस्टेंस है ये 5 सेंटीमीटर हो जाएगी। नेक्स्ट आता है हमारा copy of line segment. Line segment का कॉपी करना। तो कॉपी किस तरह से करते हैं कि हमें एक लाइन सेगमेंट दे रखी होगी और हमसे कहेगा कि इसी की तरह एक और लाइन बनाओ। तो हम मान लेते हैं कि यहाँ पे हमें एक लाइन सेगमेंट दे रखी है जो कि है 5 सेंटीमीटर की, ठीक है। तो यहाँ पे ये 5 सेंटीमीटर की दे रखी है, हमने इसको मान लिया ए, इसको मान लिया बी। तो हमें इसी ए बी के इतनी एक और लाइन सेगमेंट बनानी है। तो हम कैसे बनाएंगे, कैंपस की हेल्प से। रूलर का इस्तेमाल नहीं करना है यहाँ पे। तो हम क्या करते हैं, कैंपस में इतनी ही डिस्टेंस ले लेंगे जितनी ये हमें दे रखी है। उससे पहले तो हमें जिसका इस लाइन सेगमेंट को जिस लाइन पे बनाना है वो लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो लाइन हम लोग यहाँ पे इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे एरो लगा देंगे, यहाँ पे एरो लगा देंगे और जो इसकी कॉपी होगी हम मान लेते हैं कि वो PQ होगी। यहाँ पे ये AB दे रखा है, जो लाइन हमारी होगी उसको हमने PQ नाम दे दिया। तो हम क्या करेंगे, पहले एक पॉइंट बना लेंगे यहाँ पे, जैसे हमने इसको P ले लिया, ये हम कहीं पे भी लिख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे P को लिख लिया। अब हम क्या करेंगे, इस A और B को इसके अंदर फिल कर लेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये हमारा फिल हो गया। तो अब हमें क्या करना है, इस पॉइंट पे इस पॉइंटर को रखना है और इस तरह से कट लगा देना है। तो ये हमारा जो पॉइंट है ये हो जाएगा B वाला, और यहाँ पे AB जो है ये P और इसको हम Q मान लेते हैं, ये PQ के इक्वल हो जाएगा। तो इस तरह से हम लाइन सेगमेंट को कॉपी कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कहता है, draw a circle of radius 3.2 centimetre. तो हमें एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसकी रेडियस क्या हो, 3.2 सेंटीमीटर हो। तो इसको हम कैसे ड्रॉ करते हैं, पहले तो हम एक कंपास लेंगे, ठीक है। उसके बाद में हम एक रूलर लेंगे और फिर हम क्या करेंगे, इस कंपास की निडल को यहाँ पे इस पॉइंटर को जितनी ये रेडियस दे रखी है ना उतने पॉइंट पे रखेंगे। ये 3.2 दे रखा तो पहले 3 देखते हैं, ये 3 है और ये हो गया 3.2, और इसको 0 तक ओपन करना है इस तरह से। ठीक है, तो ये हमारा कैंपस ओपन हो गया। इसी तरह से हम स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन भी लिखेंगे कि किस तरह से हमने कंस्ट्रक्ट किया है। सबसे पहले क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप रहेगा कि open compass to the radius 3.2 centimetre. तो 3.2 सेंटीमीटर हमने कैंपस खोल लिया। उसके बाद में सेकंड स्टेप क्या होगा, सेकंड स्टेप में हम लिखेंगे कि पॉइंट वेयर, इसको हम ओ मान लेते हैं, वेयर कैंपस पॉइंटर पुट। ठीक है, जहां पर कैंपस का पॉइंटर पुट करना है, ये पॉइंटर है, वहां पर उस पॉइंट को हमने P मान लिया। और फिर क्या करेंगे, put the pointer on the point and turn slowly compass. ये हमारा स्टेप होता है और ये हमारा सर्कल बन गया। उसके बाद में क्या करना है, हमें इसकी रेडियस लिख लेनी है। तो यहाँ पे इसको हम इस तरह से ये लिख लेंगे। यहाँ पे इसको हमने O point माना है, इसको हम P मान लेते हैं। तो OP जो है वो रेडियस हो गई और रेडियस कितनी है, 3.2 सेंटीमीटर। तो ये हमारा सर्कल बन गया। तो क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है, with the same centre O draw two circles of radii 4 centimetre and 2.5 centimetre. यानी कोई सेंटर सेम होगा और उस सेम सेंटर से हमें दो सर्कल बनाने हैं। तो इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन जो है वो आप अपने तरीके से लिख सकते हैं, हम यहाँ पे क्वेश्चंस करेंगे। तो पहला क्या करते हैं कि हम एक पॉइंट ले लेते हैं, यहाँ पे इसको हम मान लेते हैं O। तो पहला स्टेप हो गया, हमने एक पॉइंट ले लिया O। उसके बाद में हम क्या करेंगे, कैंपस में डिस्टेंस लेंगे, ये जो दे रखी है 4 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे सेकेंड स्टेप होगा हमारा ओपन the campus 4 centimetre. तो यहाँ पे हमने 4 सेंटीमीटर के लिए इस तरह से इस पॉइंटर को 4 पे रखा। इधर रखने से ये फायदा होता है कि यहाँ पे ये हिलता नहीं है और स्केल के ऊपर रखेंगे, बाहर नहीं रखेंगे। स्केल के जब ऊपर रखेंगे तो इस तरह से जब दबाएंगे तो ये फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे ये 4 सेंटीमीटर हमने ले लिया। उसके बाद में क्या करेंगे, लिखेंगे कि तीसरा step, put the pointer of compass on that point. अब यहाँ पे ये पॉइंट ऊपर जा रहा है तो हम क्या करेंगे, थोड़ा नीचे पॉइंट ले लेंगे। तो हम यहाँ पे पॉइंट इस तरह से ले लेंगे। ठीक है, उसके बाद में क्या करेंगे, इस पॉइंटर को यहाँ पे पुट करेंगे और फिर जो लास्ट स्टेप होगा उस पर लिखेंगे टर्न कैंपस स्लोली ठीक है, और ये हमारा सर्कल बन जाएगा। अब यहाँ पे कह रहा है कि सेंटर सेम रहना चाहिए जिसको O हमने कंसिडर किया है। अब जो रेडियस होगी तो वो होगी 2.5 सेंटीमीटर। तो नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा again open compass 2.5 centimetre. 2.5 centimetre कहाँ होगा, हम यहाँ पे रखेंगे इस पॉइंटर को और इस तरह से ये 0 तक खोल देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम इसी पॉइंट पे रखेंगे। नेक्स्ट स्टेप हो जाएगा put the pointer on the same centre and turn slowly to make circle. तो यहाँ पे ये हमारा सर्कल बन जाएगा। अब यहाँ पे हम इसकी रेडियस भी लिख लेते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से लिखेंगे, पहले इसकी रेडियस इस तरह से ले लेते हैं, ये वाली, ये रेडियस क्या दे रखी है 2.5 सेंटीमीटर। उसके बाद में बड़ी वाली रेडियस बना लेंगे इस तरह से, और इसका क्या नाम रहेगा, इसकी जो लेंथ रहेगी वो रहेगी 4 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कहता है, draw a circle and any two of its diameter. हमें एक सर्कल ड्रॉ करना है और उसकी कोई भी दो डायामीटर लेना है। उसके बाद में कहता है if you join the end of the diameters what is the figure obtained. और फिर कहता है कि अगर हम उसकी डायामीटर के जो पॉइंट्स हैं उनको मिला दें तो हमें कौन सा फिगर मिलेगा। जैसे यहाँ पे ये कह रहा है ये एक सर्कल अगर हमने लिया, ठीक है, और दो डायामीटर लेने हैं, कोई भी हम दो डायामीटर ले सकते हैं। डायामीटर क्या होते हैं, जो सेंटर से होके जाते हैं। और फिर कहता है इनको अगर हमने इस तरह से मिला दिया, ये पॉइंट इससे, ये इससे, ये इससे और ये इससे, तो ये जो फिगर बना है ये कौन सा फिगर होगा। आगे कहता है कि what figure obtained if the diameter are perpendicular to each other, how do you check your answer. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर ये डायामीटर परपेंडिकुलर हो तब कौन सा फिगर मिलेगा। तो यहाँ पर तो ये हमने रफली बना लिया कि क्योंकि यहाँ पे हम देख भी सकते हैं कि ये एक हमें क्या मिल रहा है, रेक्टेंगल मिल रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर डायामीटर हम कोई ऐसे ही बना रहे हैं तो हमें एक रेक्टेंगल मिलेगा। तो यहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से भी बना लेते हैं। तो पहले हम क्या करते हैं, कंपास लेंगे, ठीक है, कंपास लेंगे और उसमें पेंसिल लगा के कोई भी हम डिस्टेंस ले सकते हैं। यहाँ पे क्योंकि दे नहीं रखा है कि कितनी रेडियस लेना है, तो हम सर्कल की कोई भी रेडियस ले सकते हैं। हमने इतनी रेडियस ले ली और इसको यहाँ पे रखेंगे और इस तरह से ये सर्कल बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे रखेंगे और फिर एक ये सर्कल बना लेंगे, क्योंकि हमें दो सर्कल चाहिए हैं। एक में हम ऐसे ही डायमीटर लेंगे और एक में हम परपेंडिकुलर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम मान लेते हैं कि ये है O और इसको हम मान लेते हैं ये जो है ये भी O है, सेंटर है ये। तो पहले तो हम ले लेते हैं डायामीटर इस तरह से, यहाँ पे एक ये डायामीटर ले लेते हैं और एक ये डायामीटर ले लेते हैं इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अगर हम इन पॉइंट्स को मिला दें तो ये क्या बन जाएगा, ऐसे इसको इस तरह से मिला देते हैं और इसको इस तरह से मिला देंगे, फिर इसको इस तरह से मिला देंगे और फिर इसको इस तरह से। तो अब ये कौन सा चीज बन गई, ये एक रेक्टेंगल बन गया, ठीक है। और इसको चेक कैसे करना है, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहा है कि क्यों ये कैसे पता चला कि ये एक रेक्टेंगल है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड, ये इसके इक्वल है और ये इसके इक्वल है, यानी अपोजिट साइड्स इक्वल लेंथ की हैं। और इसको हम मेजर भी कर सकते हैं रूलर से। तो यहाँ पे देखो ये हमारी कितनी दे रखी है, 5.1 के करीब, और ये हमारी कितनी दे रखी है, ये हमारी 6 दे रखी है। तो यहाँ पे ये बड़ी है और ये छोटी है, ये भी 5.1 के करीब होगा और ये हमारा 6 है, ठीक है। तो ये हमारा एक रेक्टेंगल है, तो यहाँ पे हम लिख लेंगे रेक्टेंगल। नेक्स्ट क्या कहता है कि जब हमारी जो डायामीटर है वो परपेंडिकुलर हो, तो यहाँ पे परपेंडिकुलर डायामीटर्स बना लेते हैं इस तरह से, और यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। अब ये परपेंडिकुलर का मतलब क्या है, ये 90 डिग्री होना चाहिए एंगल, ये हमारा 90 डिग्री होगा। और यहाँ पे इसको हम इसके साथ मिला देंगे, इसको जो है हम इसके साथ मिला देंगे, इसको जो है वो इसके साथ मिला देंगे और इसको इसके साथ मिला देंगे। तो यहाँ पे एक फिगर मिल गया। अब यहाँ पर अगर हम इस फिगर को देखें तो इसकी जो साइड है वो कितनी है, ये हमारी है 5.5 और ये भी हमारी 5.5 है और ये भी हमारी 5.5 है और ये भी हमारी 5.5 है। अब यहाँ पे हर एक साइड इक्वल लेंथ की है और यहाँ पे ये जो एंगल बन रहा है ये क्या है, 90 डिग्री का है, हर एंगल 90 डिग्री का है, ठीक है। तो अब अगर ऐसा कोई फिगर, ऐसा कोई पॉलीगन जिसकी चारों साइड इक्वल लेंथ की हो और उनके एंगल जो है वो 90 डिग्री हो, तो ऐसे फिगर को बोलते हैं स्क्वायर। तो यहाँ पे ये हो जाएगा square. तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया। यहाँ पे हम इसके नीचे लिख सकते हैं कि क्यों हमारा ये रेक्टेंगल हमने पहचाना, क्योंकि अपोजिट साइड्स जो है वो इक्वल लेंथ की हैं और वर्टेक्स पर जो एंगल है ये हमारे 90 डिग्री के हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे कि all sides are equal length and the angle of vertex are 90 degrees. तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 4 क्या कहता है, draw any circle and mark points A B and C such that. एक हमें सर्कल बनाना है, कैसा भी सर्कल हो। तो हमने यहाँ पे क्या किया, पहले एक सर्कल बना लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे रेडियस दे नहीं रखी है तो हम अपनी तरफ से कोई भी रेडियस का सर्कल बना सकते हैं। तो हमने एक ये सर्कल बना लिया। अब कहता है कि ये ए बी सी ये जो तीन पॉइंट हैं ये ड्रॉ करने हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन। ए क्या है, A is on the circle. अब सर्कल के ऊपर ये पॉइंट है, सर्कल के ऊपर का मतलब क्या है, सर्कल तो ये है हमारा, तो इस जो ये आर्क है, ये जो सर्कल है, इसके ऊपर हम कहीं भी पॉइंट ले सकते हैं, कहीं भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे ले लेते हैं, ये है ए। उसके बाद में कहता है कि B is the interior of the circle. Interior का क्या मतलब होता है, जो अंदर हो। तो सर्कल ये है, इसके अंदर कहाँ होगा बी, यहां हम कहीं पे भी बी ले सकते हैं, ये है बी। इसके अंदर कहीं भी ले सकते हैं, यहां ले सकते हैं, यहां ले सकते हैं, यहां लिख सकते हैं, अंदर होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में सी वाला क्या कहता है, C is the exterior of the circle. तो सर्कल के बाहर जो पॉइंट है उसको एक्सटीरियर पॉइंट बोलते हैं। तो यहाँ पे ये सर्कल है, तो इस सर्कल के बाहर हम कहीं भी कोई पॉइंट ले सकते हैं, तो हमने यहाँ पे ले लिया, ये सी है। तो हमसे यही चीज पूछा था कि पॉइंट कहाँ है, पॉइंट की पोजीशन पूछी थी, तो हमने वो दिखा दी। क्वेश्चन समाप्त। क्वेश्चन नंबर 5 क्या कहता है, let A B be the centre of two circles of equal radii. तो यहाँ पे कह रहा है कि ए और बी जो है वो किसी दो सर्कल के सेंटर हैं, जिनके, और ऐसे कौन से दो सर्कल हैं जिनकी रेडियस सेम है। Draw them so that each one of them passing through the centre of the other. तो हमें इन सर्कल्स को इस तरह से ड्रॉ करना है कि एक जो है सर्कल का सर्कल जो है वो दूसरे के सेंटर से पास हो। जैसे अगर हमने यहाँ पे ये ए पॉइंट ले लिया और इसको सेंटर मान के हमने एक सर्कल ड्रॉ किया, ठीक है, तो दूसरा पॉइंट कहाँ पे होगा, जहां से ये सर्कल पास हो, यानी हम मान लेते हैं कि यहाँ कहीं पे होगा, तो इसको हमने बी मान लिया। और फिर हमने जब इसको सेंटर माना तब हमने सर्कल बनाया, तो वो दूसरा कहाँ से जाएगा, इस तरह से। तो ये वाला जो सर्कल है वो इस पॉइंट से जा रहा है, ये वाला सर्कल जो है वो इस पॉइंट से जा रहा है। तो इस तरह के सर्कल बनेंगे, ठीक है। आगे कहता है कि the centre of the other, let them intersect at C and D. हम मान लेते हैं कि ये जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं ये पॉइंट है सी और डी, तो हमने इसको सी मान लिया, इसको डी मान लिया, कोई भी आप पॉइंट मान सकते हैं।
आगे कहता है कि examine whether AB and CD are at right angle. AB और इसके ऊपर ये जो बार लगा होता है इसका मतलब होता है कि ये एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे AB line segment हमें बनानी है इस तरह से, फिर CD line segment बनानी है इस तरह से, और फिर देखना है कि क्या ये राइट एंगल पर काटते हैं या फिर नहीं, यहाँ पे 90 डिग्री एंगल बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। तो हम क्या करते हैं, पहले सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं कोई पॉइंट ए और इस पॉइंट के ऊपर हम इस पॉइंटर को रखते हैं इस तरह से और एक ये सर्कल बना लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट, दूसरा जो सर्कल बनेगा वो कैसा बनेगा, देखो ये ए वाला हमने बनाया है, ये हमारा बी से पास होके जाएगा, तो हमने कहीं यहाँ पे मान लिया कि ये होगा बी, तो दूसरा सर्कल जो है वो इस तरह से बनेगा क्योंकि वो ए को भी पास होना चाहिए। तो यहाँ पे इस पॉइंट को हम मान लेंगे बी, ठीक है। और जहां पे ये सर्कल कट कर रहे हैं उनको हमने पॉइंट क्या दिए, सी और डी। तो यहाँ पे इसको हम मान लेते हैं ये सी है, इसको हम मान लेते हैं ये डी है। अब इन पॉइंट्स को हम मिला देते हैं, तो यहाँ पे ए बी क्या आएगा हमारा इस तरह से, ये हमारा ए बी हो जाएगा। और सी डी किस तरह से ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे इन दो पॉइंट्स को हम मिला देंगे, ठीक है, इस तरह से। तो ये दोनों जब हमने पॉइंट मिला दिए तो यहाँ पे ये एक एंगल बन गया। ये एंगल क्या होगा हमारा, 90 डिग्री होगा। और इसको हम मेजर भी कर सकते हैं, इसको हम प्रोटेक्टर से मेजर कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये इसको हम रखेंगे इस तरह से, और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये जो लाइन है ये पूरा 90 डिग्री पे जा रही है, तो इसका मतलब इसका एंगल जो है 90 डिग्री बन जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे हम hence AB and CD at right angle, right angle, ठीक है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।